हाय दोस्तों, मैं मनोज सर, मानचित्र विश्व भूगोल। तो देखिए दोस्तों, विश्व भूगोल में आप लोग का चल रहा था अफ्रीका के राजधानी मैंने बता दिया था, आज अफ्रीका के प्रमुख नगर बताएंगे। तो जो लोग मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तत्काल प्रभाव में सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कासाब्लांका, कासाब्लांका क्या है? अफ्रीका का एक नगर है। यह अटलांटिक के तट पर अवस्थित मोरक्को का प्रमुख बंदरगाह है। कासाब्लांका क्या है? मोरक्को का प्रमुख बंदरगाह है एवं दूसरा सबसे बड़ा नगर है। रसायन उद्योग, वस्त्र उद्योग, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग एवं इलेक्ट्रॉनिक सामान का केंद्र है। यह देश का प्रमुख वित्तीय केंद्र भी है। अगला देखिए सिकंदरिया, ये क्या है दोस्तों? सिकंदरिया। सिकंदरिया क्या है? नील नदी के डेल्टा पर अवस्थित मिस्र का प्रमुख नगर, ये मिस्र का प्रमुख नगर है और अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। यह देश का प्रमुख बंदरगाह और प्राचीन सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक नगर है। सूती वस्त्र उद्योग, रसायन उद्योग और वित्तीय सुविधाओं का केंद्र भी है। अगला देखिए अल अजीजिया, सहारा मरुस्थल में अवस्थित अल्जीरिया का एक स्थान है। यह विश्व का सबसे गर्म स्थान है और विश्व में सर्वाधिक तापमान 58 डिग्री सी यही रिकॉर्ड किया गया है। अगला देखिए दोस्तों दारुल ए सलाम। दारुल ए सलाम देखिए क्या है? हिंद महासागर के तट पर अवस्थित तंजानिया की पुरानी राजधानी है। यह पूर्वी अफ्रीका के सबसे व्यस्त बंदरगाहों में से एक है। देश का महत्वपूर्ण सांस्कृतिक केंद्र पेट्रोलियम उद्योग के लिए महत्वपूर्ण है। इसके बाद देखिए सूती वस्त्र, रसायन उद्योग, खाद्य प्रसंस्करण, तंबाकू एवं टिम्बर उद्योग का केंद्र है। अगला देखिए मोम्बासा। मोम्बासा क्या है? केन्या के सुदूर दक्षिण में हिंद महासागर के तट पर अवस्थित है। यह केन्या का प्रमुख बंदरगाह शहर है। सीमेंट उद्योग, रसायन उद्योग, जहाज निर्माण का केंद्र है। अगला देखिए लुम लुबुमंसी, जाम्बिया की सीमा और कटंगा पठारी क्षेत्र में अवस्थित है। कांगो गणराज्य का प्रमुख नगर है। यह जायरे का दक्षिणी तांबा की राजधानी कहलाता है और देश का प्रमुख आर्थिक तथा व्यापारिक केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है? बेंगुला। बेंगुला क्या है? अटलांटिक महासागर के तट पे अवस्थित अंगोला का आधुनिक कॉस्मोपॉलिटन नगर एवं प्रमुख बंदरगाह है। बेंगुला ट्रांस अफ्रीकन रेलवे का एक जंक्शन है। तेल शोधन कार्य, जलयान निर्माण एवं धात्विक कार्यों का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों जोहान्सबर्ग, प्रिटोरिया के दक्षिण में अवस्थित दक्षिण अफ्रीका की आर्थिक राजधानी है। यह देश का सबसे बड़ा नगर एवं व्यापारिक एवं औद्योगिक केंद्र है। स्वर्ण खनन के लिए विश्व प्रसिद्ध है।
अब देखिए दोस्तों, ये अफ्रीका महाद्वीप था। इसके आगे देख लीजिए, यहां पर देखिए केप टाउन आता है। क्या आएगा दोस्तों? केप टाउन, बहुत इंपॉर्टेंट है। दक्षिण अफ्रीका की दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है। यह देश की विधिक राजधानी एवं बंदरगाह शहर है। अटलांटिक महासागर एवं हिंद महासागर के बीच जलमार्गों से होने वाले व्यापार का एक प्राचीन लगर स्थल जो पोर्ट ऑफ कॉल के नाम से चर्चित है। भूमध्य सागरीय जलवायु के कारण शराब एवं रसदार फलों के उत्पादन का महत्वपूर्ण केंद्र है। इसके बाद देखिए इबादान लागोस के उत्तर में पहाड़ी पर अवस्थित नाइजीरिया का शहर है। यहाँ से मुख्य निर्यातक वस्तु मूंगफली एवं अन्य कृषि उपज भी है। अगला देखिए किम्बरले। किम्बरले बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा है दोस्तों, किम्बरले किस लिए फेमस है? देखिए दक्षिण अफ्रीका के लगभग मध्यवर्ती भाग में ये हीरे के उत्तम किस्म के भंडार के लिए प्रसिद्ध है। यदि बहुत बार पूछा है कि किम्बरले किस लिए प्रसिद्ध है, तो हीरे के उत्तम किस्म के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर पृथ्वी पर मानव द्वारा खोदी गई सबसे गहरी सुराख है जो सबसे बड़ी हीरा खनन क्षेत्र में है। अगला देखिए मार्केस। मा, मार्केस क्या है? मोरक्को के दक्षिण भाग में अवस्थित प्रमुख शहर एवं देश की धार्मिक राजधानी है। लाल चीका से बने घरों का कारण इसे रेड सिटी भी कहा जाता है। एटलस एवं सहारा क्षेत्र का एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों पोर्ट सईद। पोर्ट सईद क्या है? स्वेज नहर के उत्तरी सीमा पर भूमध्य सागर के तट पर अवस्थित मिस्र का प्रमुख नगर है। यह देश का महत्वपूर्ण बंदरगाह है और स्वेज नहर से होकर जाने वाले जहाज इस बंदरगाह से होके जाते हैं। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है? किस किसुमू विक्टोरिया झील के तट पर अवस्थित केन्या का एक पत्तन शहर है। यह बृहद अनाज उत्पादन क्षेत्र का बाजार केंद्र है। यह अफ्रीका का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व सा, सावा राष्ट्रीय उद्यान है। उच्च भूमि पर अनुकूल जलवायु दशा के कारण पर्यटक के लिए बहुत लोकप्रिय स्थल है। अगला देखिए बुलावायो हाई हाई वेल्ड के पश्चिम क्षेत्र में अवस्थित जिम्बाब्वे का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। यह क्षेत्र का प्रमुख व्यवसायिक केंद्र धात्विक उत्पाद, टायर एवं कृषि उपकरण का विनिर्माण केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है? टिम्ब टिम्बकटू नाइजर नदी के तट पर अवस्थित माली का दूसरा महत्वपूर्ण नगर है। यह प्रमुख ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक नगर है जहां कारवा अपना पड़ाव किया करते थे। यह इस्लामिक शिक्षा का प्रमुख केंद्र और प्रमुख पर्यटक स्थल है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है? अगला देखिए दोस्तों यहाँ पर है डारफूर। क्या है दोस्तों? डारफूर है। क्या है डारफूर?
सूडान के पश्चिम भाग में अवस्थित नगर है। यह पठारी भाग पर स्थित है। यह जनजाति बाहुल्य नगर है। गृह युद्ध की समस्या से ग्रसित नगर है। इसके नीचे एक विशाल झील होने की सूचना अभी भी हाल में नासा द्वारा दी गई थी। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है? कानो। ये क्या है? कानो है दोस्तों। तो कानो देखिए, सहारा भूमि क्षेत्र की सीमा पर अवस्थित नाइजीरिया का शहर है। भूतकाल में यह दासों की मंडी के रूप में विख्यात था। वर्तमान में चमड़े, मूंगफली आदि के निर्यात का प्रमुख केंद्र है। पोर्ट हारकोर्ट, यहाँ पर देखिए दोस्तों, नाइजर नदी के डेल्टा पर अवस्थित नाइजीरिया का प्रमुख बंदरगाह है। इसके आसपास के नाइजर नदी के डेल्टाई एवं दलदली भागों में खनिज तेल की बड़ी मात्रा में उत्पादन होता है। यह पेट्रोलियम के निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए यहाँ क्या है दोस्तों, लागोस नाइजीरिया की पुरानी राजधानी एवं देश का प्रमुख बंदरगाह नगर है। यहाँ रसायन उद्योग, वस्त्र उद्योग, कार निर्माण उद्योग, जहाज निर्माण उद्योग का काफी विकास हुआ है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, डरबन। क्या है? डरबन हिंद महासागर के तट पर अवस्थित दक्षिण अफ्रीका का नगर है। यह देश का प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र एवं बंदरगाह नगर है। यह रसायन, खाद्य खाद्य प्रसंस्करण और चीनी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए मोनरोविया अटलांटिक महासागर के तट पर अवस्थित लाइबेरिया की राजधानी एवं देश का प्रमुख नगर है। यह सीमेंट उद्योग और रसायन उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, किलोमोटो। यह जायरे के उत्तरी पूर्वी भाग में अवस्थित शहर है। यह सोने के खनन के लिए महत्वपूर्ण केंद्र है। ओमुदुमीन खार्तूम के उत्तर में एवं नील नदी के बाईं तट पर अवस्थित सूडान की प्राचीन राजधानी एवं देश का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, अब हम लोग आते हैं दोस्तों अरे अमेरिका की राजधानी एवं प्रमुख नगर। अमेरिका की राजधानी, तो सबसे पहले देखिए कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी एवं अब यहाँ पे आता है उत्तरी अमेरिका की राजधानियाँ। तो देखिए ओटावा वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ओटावा, ओटावा किसकी राजधानी है? कनाडा की राजधानी है। यह देश का प्रमुख सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक नगर है। यह कागज और लुगदी उत्पादन का प्रमुख केंद्र है। वाशिंगटन डीसी पोटोमैक नदी के तट पर स्थित यह संयुक्त राज्य अमेरिका की 1800 ईस्वी से राजधानी है। यह डिस्ट्रिक्ट कोलंबिया में स्थित है। Congress library, supreme court building, White House तथा पेंटागन इसके विशेष चिन्ह हैं। यहाँ अनेक अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं का मुख्यालय है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, कनाडा के प्रमुख नगर बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल कई बार पूछा है। तो देखिए यह कनाडा के क्यूबेक राज्य में अवस्थित देश का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। यह सेंट लॉरेंस नदी और ओटावा नदी के संगम पर स्थित है। यह फ्रेंच संस्कृति और परंपरा का प्रमुख केंद्र है। रेलवे जहाज निर्माण, हवाई जहाज निर्माण और इंजीनियरिंग सामानों का उत्पादन केंद्र है। यह कनाडा पैसिफिक रेलवे तथा कनाडा नेशनल रेलवे का मुख्यालय है। कनाडा का समूर वाले वस्त्र का मुख्य केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, क्यूबेक।
यह कनाडा के क्यूबेक राज्य में अवस्थित नगर है, जिसकी प्रमुख विशेषता है यह है कि इसका विकास ज्वारी नदमुख के कारण हुआ है। यह कनाडा की पहली बस्ती और फ्रेंच नगर है। यह फ्रांसीसी सभ्यता एवं सांस्कृतिक का प्रमुख केंद्र है। यह समुद्री जहाज़ों के निर्माण का प्रमुख केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है? टोरंटो कनाडा ओंटारियो राज्य में अवस्थित कनाडा का सबसे बड़ा नगर है। यह इंजीनियरिंग तथा वाहन उद्योग का प्रमुख केंद्र है। अगला देखिए कॉर्नर ब्रुक कनाडा के न्यू फाउंडलैंड राज्य के बीचों बीच अब स्थित राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। अखबारी कागज का महत्वपूर्ण उत्पादक केंद्र है। इसके बाद देखिए हैलीफैक्स, यह कनाडा के नोवा स्कोशिया राज्य की राजधानी है। यह अटलांटिक महासागर का मुख्य मत्स्य बंदरगाह है। इसके पश्च पार्श्ववर्ती भाग में स्थित एनापोलिस घाटी सेब उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या है? एडमंटन, यह कनाडा के एल्बर्टा राज्य की राजधानी एवं सबसे बड़ा नगर है। यहाँ खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, पोटास तथा कोयला ब-, कोयला बड़ी मात्रा में प्राप्त होता है। यह कनाडा का शीतकालीन क्रीड़ा स्थल है। यह टैगा जलवायु का प्रतिनिधित्व करने वाला स्थल है। यहाँ से प्राप्त तेल को सार्निया तक पाइपलाइन द्वारा भेजा जाता है। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है? यहाँ देखिए दोस्तों, सेंट लॉरे सेंट जॉन्स कनाडा की न्यू फाउंडलैंड की राज्य की राजधानी है। यह प्रमुख बंदरगाह है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चौड़े महाद्वीप मग्न तट वाले ग्रांड बैंक का मुख्यालय है। कि ग्रांड बैंक मतलब कि मछलियों के लिए है, मत्स्य के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। यह कॉड लीवर ऑयल का बड़ी मात्रा में उत्पादन होता है। इसके बाद देखिए दोस्तों, हैमिल्टन कनाडा के ओंटारियो राज्य में अवस्थित कनाडा का प्रमुख नगर है। यह कनाडा का बर, बर्किंघम के नाम से प्रसिद्ध है। यह इंजीनियरिंग तथा लौह इस्पात के केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है। अगला देखिए विंडसर, यह कनाडा के ओंटारियो राज्य में ईरी झील के तट पर अवस्थित नगर है। यह कनाडा का डेट्रॉयट के नाम से प्रसिद्ध है। यह इंजीनियरिंग सामान के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए वैंकूवर, क्या है वैंकूवर? कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया राज्य का सबसे बड़ा नगर है जो फ्रेजर नदी के मुहाने पर अवस्थित है। यह कनाडा पैसिफिक रेलवे का पश्चिमी टर्मिनल है। यह लकड़ी के तख्ते बनाने का प्रमुख केंद्र है। गेहूं और डिब्बा बंद मछली, लकड़ी, लुगदी आदि के निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए दोस्तों, ये क्या है? कलगरी, कनाडा के अल्बर्टा राज्य में किक किंग हॉर्स दर्रा के निकट रॉकी पर्वतपदी क्षेत्र में अवस्थित नगर है। कालगरी के टर्नर घाटी क्षेत्र में कनाडा का पहला तेल उत्पादक केंद्र स्थापित हुआ है। अगला देखिए दोस्तों, विनिपेग, कनाडा मनीटोबा राज्य में विनिपेग झील के तट पर अवस्थित प्रमुख नगर है। मनीटोबा की राजधानी तथा विश्व की सबसे बड़ी गेहूं की मंडी। यह ट्रांस महाद्वीप रेलवे का मुख्य स्टेशन है। समुद्र का प्रमुख व्यापारिक केंद्र तथा इससे निर्मित कपड़ों का उत्पादन केंद्र है।
इसके बाद देखिए सैफरविल्ले, यह कनाडा के लैब्राडोर प्रायद्वीप पर स्थित है। यह कनाडा का प्रमुख लौह अयस्क उत्पादक केंद्र है। इसके बाद देखिए दोस्तों विक्टोरिया, यह कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया राज्य की राजधानी जो वैंकूवर द्वीप के दक्षिणतम भाग पर स्थित है। यह प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा नौसैनिक अड्डा एवं मत्स्य बंदरगाह है। इसके बाद देखिए दोस्तों अब आता है देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रमुख नगर। तो देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रमुख नगर देख लीजिए कौन कौन है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए अटलांटा, अटलांटा यह संयुक्त राज्य अमेरिका के जॉर्जिया राज्य की राजधानी है। पेयजल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। कोका कोका कोला का यहाँ आविष्कार इसी नगर में हुआ था। यह अपने भव्य भवनों, होटल, रेस्टोरेंट तथा बाजारों के लिए प्रसिद्ध है। यह एक आधुनिक नगर है। यह उन्नीस सौ छियानवे में ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ था। इसके बाद देखिए बोस्टन, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के मैसाचुसेट्स राज्य की राजधानी और ऐतिहासिक, सांस्कृतिक एवं औद्योगिक नगर है। इसका Old North Church, South Meeting House, सुनहरे गुंबद वाला राजभवन, ट्रिनिटी चर्च तथा सार्वजनिक पुस्तकालय संसार भर में प्रसिद्ध है। इसके बाद देखिए दोस्तों शिकागो, क्या है शिकागो? तो देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका के इलिनोइस राज्य का नगर जो मिशिगन झील के तट पर अवस्थित है। यह विंडी सिटी के नाम से भी प्रसिद्ध है। यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है। यह भूत भूतल परिवहन का प्रमुख केंद्र है। पोर्क और बीफ उत्पादन का विश्व प्रसिद्ध केंद्र है। इसके बाद देखिए क्लीवलैंड, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के ओहियो राज्य का नगर है। यह ईरी झील के तट पर स्थित नगर है। यह लोहा कोयला का उत्पादन केंद्र तथा लौह भट्टी हेतु इस्पा, इस्पात निर्माण केंद्र है। यह रेडीमेड कपड़ों के उत्पादन का भी केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, लॉस एंजल्स सत्रह सौ इक्यासी में स्पेनिश लोगों द्वारा स्थापित किया गया संयुक्त राज्य अमेरिका की पश्चिम तट का प्रमुख नगर है। यह मनोरंजन, इलेक्ट्रॉनिक सामान के लिए प्रसिद्ध है। इसको नए फैशन का नगर भी कहते हैं। यह स्थित डिज्नीलैंड विश्व प्रसिद्ध है। अगला देखिए यहाँ क्या है दोस्तों, फिनिक्स, क्या है फिनिक्स है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के एरिजोना राज्य की राजधानी एवं सबसे बड़ा नगर है। यह हवाई जहाज, कंप्यूटर तथा सूती वस्त्र के कारखाने, यहाँ एल्युमिनियम, लौह इस्पात एवं हवाई जहाज से संबंधित उद्योगों का अत्यधिक विकास हुआ। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, सॉल्ट लेक सिटी, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के ऊटा प्रांत में ग्रेट सॉल्ट लेक के किनारे अवस्थित है। यह ऊटा प्रांत के सबसे बड़े नगर में से एक तथा प्रमुख नगर है। यह चुकंदर से चीनी निर्माण तथा धातु उद्योग एवं नमक उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए डेनवर, डेनवर क्या है, संयुक्त राज्य अमेरिका के कोलोराडो राज्य में अवस्थित उच्च भूमि का मुख्य नगर है। यह वन माइल हाई सिटी के नाम से प्रसिद्ध है क्योंकि यह समुद्र तल से एक मील की ऊंचाई पर रॉकी पर्वत पर अवस्थित है और इसको संयुक्त राज्य अमेरिका की पश्चिमी राजधानी भी कहते हैं। तेल शोधन उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध है। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, तो देखिए दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा होगा क्योंकि देखिए गैरी, ये क्या है दोस्तों, गैरी है। तो देखिए गैरी क्या है दोस्तों कि यह संयुक्त राज्य अमेरिका के इंडियन राज्य में मिशिगन झील के तट पर अवस्थित प्रमुख नगर है। यह लौह इस्पात उत्पादन का प्रमुख केंद्र है। डेट्रॉयट देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका की मिशिगन राज्य में ईरी झील के तट पर अवस्थित विश्व प्रसिद्ध नगर है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा मोटर वाहन उत्पादन केंद्र है, अतः इसे ऑटोमेटिक कैपिटल भी कहते हैं। देश की तीन बड़ी ऑटो ऑटोमोबाइल उत्पादन करने वाली कंपनी जैसे कि जनरल मोटर्स, फोर्ड, क्रिसलर के कारखाने इसी नगर में हैं। यह सुरंगों द्वारा कनाडा के ओंटारियो नगर से जुड़ा हुआ है। इसके बाद देखिए सैन डियागो संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में अवस्थित प्रमुख तटीय नगर है। इसके अच्छे ऋतु के कारण इसको सदाबहार बसंत ऋतु का शहर भी कहा जाता है। हवाई जहाज के निर्माण के अतिरिक्त यह संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेना का मुख्य केंद्र है। इसके बाद देखिए सी सिएटल, सिएटल है दोस्तों। देखिए सिएटल संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन राज्य में अवस्थित विश्व प्रसिद्ध नगर है। हवाई जहाज उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। विश्व प्रसिद्ध विमान निर्माता कंपनी बोइंग कंपनी और लॉकहीड मार्टिन हीड यहीं पर अवस्थित है। लकड़ी का तख्ता, एल्युमिनियम प्रगलन और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग के लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिए फिलाडेल्फिया संयुक्त राज्य अमेरिका के दिलवारे नदी के तट पर अवस्थित यह अपने ऐतिहासिक भवनों के लिए प्रसिद्ध है। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका का बर्थ प्लेस भी कहते हैं क्योंकि स्वतंत्रता के दस्तावेज 1776 में इसी नगर में हस्ताक्षरित किए गए थे। यह क्यूकर सिटी के नाम से प्रसिद्ध है। अगला देखिए दोस्तों न्यू ऑरलियंस संयुक्त राज्य अमेरिका में लुइसियाना राज्य में मिसिसिपी नदी के तट पर अवस्थित है। 1718 में फ्रांसीसियों द्वारा स्थापित किए गए इस नगर को विदेशी नगर के नाम से भी जाना जाता है। यह तेल परिशोधन का प्रमुख केंद्र है। यह एक बड़ा रेल जंक्शन भी है। यह नगर नहरों द्वारा मैक्सिको की खाड़ी से जुड़ा है। सूती वस्त्र उत्पादन का प्रमुख केंद्र है। अगला देखिए सेंट लुइस संयुक्त, यह संयुक्त राज्य अमेरिका में मिसिसिपी नदी के पश्चिमी किनारे पर अवस्थित है। यह हवाई जहाज, वाहन, बियर, इलेक्ट्रॉनिक्स तथा रासायनिक उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध है। इसके बाद देखिए दोस्तों सैन फ्रांसिस्को संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में अवस्थित नगर जो अपनी चमकीली मनोरंजन तथा फैशन की जिंदगी के लिए संसार भर में प्रसिद्ध है। संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी तट का यह बड़ा व्यापारिक तथा वित्तीय केंद्र भी है। यह the city of golden gate के नाम से भी जाना जाता है। खाद्य प्रसंस्करण, इस्पात, तेल शोधन, जहाज निर्माण का केंद्र है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, सॉरी दोस्तों, हिल रहा है थोड़ा। न्यूयॉर्क देखिए दोस्तों, बिग एप्पल के नाम से प्रसिद्ध है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका की आर्थिक और सांस्कृतिक राजधानी है। यह हडसन नदी के तट पर अवस्थित है। यह विश्व का व्यस्ततम हवाई अड्डा है और यह ऊंची इमारतों का नगर के उपनाम से प्रसिद्ध है। प्रिंटिंग, प्रकाशन, धातुकार, विद्युत उपकरण, रेडीमेड वस्त्र तथा खाद्य प्रसंस्करण उद्योग यहाँ के प्रमुख उद्योग है। बेटन रूज यह संयुक्त राज्य अमेरिका के लुइसियाना राज्य की राजधानी है एवं बड़ा विश्वविद्यालय है। यह मिसिसिपी के डेल्टा पर अवस्थित नगर है। यह तेल शोधन कारखाना उसे संबंधित उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। और ह्यूस्टन देखिए दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका के टेक्सास राज्य में अवस्थित प्रमुख बंदरगाह जो तेल प्रसंस्करण, पोत निर्माण और रासायनिक पदार्थों के उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। इसके बाद देखिए डल्लास, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के टेक्सास राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। तेल निकालने की मशीनों और बिजली तथा खाद्य सामग्री के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा यहाँ उपभोक्ता वस्तुएं, कपड़े और फैशन उद्योग की अवस्थिति भी खूब है। अगला देखिए दोस्तों, लास वेगास, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिम भाग में अवस्थित कैलिफोर्निया राज्य का प्रमुख नगर है। संयुक्त राज्य अमेरिका में यह सबसे पहले 1931 में जुआ वैधानिक माना गया था, अतः यह दुनिया भर में कैसीनो के नाम से प्रसिद्ध है। अगला देखिए एंकरेज, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के अलास्का राज्य का प्रमुख नगर एवं महत्वपूर्ण समुद्री बंदरगाह है। यह प्रमुख हवाई अड्डा भी है। यह सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण नगर है। अगला देखिए दोस्तों जुनेऊ, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के अलास्का राज्य की राजधानी एवं प्रमुख नगर है। यहाँ पर अलास्का का प्रसिद्ध मेलास्पिना ग्लेशियर अवस्थित है, जो एक पर्वतपदी ग्लेशियर का उदाहरण है। यह मत्स्य प्रसंस्करण का केंद्र है। अगला देखिए होनोलुलु, यह प्रशांत महासागर में हवाई द्वीप के ओआहू द्वीप पर स्थित प्रसिद्ध नगर है। यह प्रशांत महासागर का क्रॉस रोड के नाम से भी विख्यात है। यह प्रसिद्ध कालपोर्ट है। अगला देखिए दोस्तों मिलवाकी, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के विस्कोंसिन राज्य में मिशिगन झील के पश्चिमी तट पर अवस्थित है। यह राज्य का सबसे बड़ा नगर है। शिकागो, मिलवाकी और औजार पट्टी के रूप में जाना जाता है। पीटर्सबर्ग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के पेंसिल्वानिया राज्य में उत्तरी अपलेशियन क्षेत्र में स्थित नगर है। यह विश्व का लौह इस्पात की राजधानी के रूप में विश्वविख्यात है। यह अपलेशियन क्षेत्र से कोयला और सुपीरियर झील के पास वाले क्षेत्रों से लोहा प्राप्त होता है। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है, यहाँ पर देखिए बर, बफेलो, बफेलो देखिए दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका में न्यूयॉर्क राज्य में नियाग्रा जलप्रपात के निकट स्थित नगर है। यह जल विद्युत उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। संयुक्त राज्य अमेरिका का आटा उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र है। और बिर्मिंघम, यह संयुक्त राज्य अमेरिका की अलबामा राज्य में दक्षिण अपलेशियन के पर्वतपदी इलाके में अवस्थित है। यह दक्षिण का पीटर्सबर्ग के रूप में विख्यात है। कोयला और लोहा की उपस्थिति के साथ ही तेल एवं जल विद्युत के कारण इस क्षेत्र का विकास अत्यधिक हुआ है। बिटुमिनस कोयला यहाँ का विस्तृत निक्षेप है। अगला देखिए फोर्ट वर्थ, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के टेक्सास राज्य में अवस्थित यह पशुओं का नगर भी है तथा हवाई जहाज एवं अंतरिक्ष यान निर्माण का केंद्र है। मीने मिनेपोलिस, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के मिनेसोटा रा, राज्य में अवस्थित है। यहाँ गेहूं तथा दुग्ध उत्पादन क्षेत्र की सबसे प्रमुख नगरीय बस्ती है। यह नगर उस जगह विकसित हुआ है जहां से सेंट एंथोनी जलप्रपात मिसिसिपी की नौगम्यता को बाधित करता है। अगला देखिए, येलोस्टोन नेशनल पार्क, यह संयुक्त राज्य अमेरिका की बायोमेकिंग राज्य में अवस्थित है। यह विश्व प्रसिद्ध गीजर का गीजर जो प्रत्येक चौंसठवें मिनट के अंतराल में फूटता है, जो ओल्ड फेथफुल गीजर के नाम से प्रसिद्ध है। यह बड़ी संख्या में रेड इंडियन जनजाति भी पाई जाती है। अगला देखिए, सिनसिनाटी, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के ओहियो राज्य में अवस्थित नगर है। यह मशीन टूल्स बनाने का प्रमुख केंद्र है। डिब्बा बंद मांस उत्पादन के लिए भी प्रसिद्ध है। अगला देखिए, मियामी। मियामी क्या है? संयुक्त राज्य अमेरिका के फ्लोरिडा राज्य में अवस्थित है। यह अत्यंत सुंदर अरे बीच है जिसमें बड़ी संख्या में पर्यटक आते हैं। अतः आइसक्रीम उद्योग का अत्यधिक विकास हुआ है। हा, हॉलीवुड देखिए, संयुक्त राज्य के लॉस एंजल्स नगर के पास अवस्थित उपनगर है। यह विश्व प्रसिद्ध फिल्म उद्योग केंद्र है। अगला देखिए दोस्तों, गैल्वेस्टोन, यह मैक्सिको की खाड़ी के तट पर अवस्थित प्रमुख नगर है। यह तेल परिशोधन के लिए भी प्रसिद्ध है, बंदरगाह नगर है। तो दोस्तों देखिए, आपके उत्तरी अमेरिका के प्रमुख नगर और राजधानी भी हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, ये थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया, मैं 10 मिनट का वीडियो बनाने वाला था लेकिन 10 मिनट का वीडियो मैं नहीं बना पाया। तो दोस्तों देखिए, विश्व का भूगोल आप लोग का ये सीरीज जो चल रहा है दोस्तों, इसके बाद मैं इसी बुक से आप लोगों को भारत का भी भूगोल कराऊंगा। और दोस्तों मैं कुछ शॉर्ट वीडियो भी बनाता हूं, तो जो लोग मेरे इस वीडियो को देखते हैं थोड़ा मेरा शॉर्ट वीडियो भी देख लिया कीजिए। और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए दोस्तों, क्योंकि देखिए मैं भी एक बेरोजगार स्टूडेंट हूँ, मुझे भी कुछ पैसे यूट्यूब से मिल जाता है दोस्तों। इसलिए आप लोग से हाथ जोड़कर निवेदन है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए दोस्तों। धन्यवाद।